वह कुछ कुछ नाराज़ है। वह आज कुछ कुछ खुश है। तुम कुछ कुछ उदास हो। वह कुछ कुछ लापरवाह है। तो इस तरह के सेंटेंसेस को English में बोलने के लिए जिस स्ट्रक्चर का यूज किया जाता है वो है Somewhat. इसका हिंदी मतलब होता है कुछ कुछ। आइए इसका रूल देखते हैं। इसके रूल के लिए सबसे पहले आता है सब्जेक्ट, उसके बाद आता है इज़ या आर या फिर एम, और उसके बाद आता है Somewhat, और Somewhat के बाद आता है एडजेक्टिव। सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ इज आएगा, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ आर आएगा और आई के साथ एम आएगा। पास्ट में इज आर एम की जगह वॉज या वर आएगा। सिंगुलर सब्जेक्ट होने पर वॉज आएगा, आई के साथ भी वॉज आएगा और प्लूरल सब्जेक्ट होने पर वर आएगा। आइए इसके कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। वह कुछ कुछ नाराज़ है। He is somewhat angry. He is somewhat angry. वह कुछ कुछ उदास था। He was somewhat sad. He was somewhat sad. वह आज कुछ कुछ खुश है। He is somewhat happy today. He is somewhat happy today. वह कुछ कुछ नाराज़ था। He was somewhat angry. He was somewhat angry. Raju कुछ कुछ मोटा है। Raju is somewhat fat. Raju is somewhat fat. तुम कुछ कुछ दुखी हो। You are somewhat sad. You are somewhat sad. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए स्ट्रक्चर के साथ। Till then take care.